नित्यानन्द और कैलाशा ये दौना एक बार फिर से चर्चा में है। उसमें उन्होंने कहा है कि युनाइटेड नेशन की महतपूर बैठक में युनाइटेड स्टेट्स ओफ कैलाशा की तरफ से विजैप्रिया नित्यानंद शामिल हुई है कैलासा की वेब साइट पर विजय प्रिया को United Nation में कैलासा का permanent ambassador भी नुक्त किया गया है इतना ही नहीं United Nation की इस बैठक में विजय प्रिया ने भारत पर प्रताड़ित करने का आरोप तक मर दिया है इस विवाद के बीच आए जानते है कि आखिर दुनिया के नक्षे पर नित्यानंद का हिंदुराश्ट कैलासा आखिर कहां इस्थित है इसकी आवादी कितनी है और यहां कौन सा कानून चलता है निस रिपोर्ट की माने तो भगोडे नित्यानंद का देश कैलासा दक्षिडी अमेरिका के एकवाडोर में स्थित है उसने यहां जमीन खरी दी और इसे अपना देश ही घुशित कर दिया भारत से इस देश की दूरी 17,000 किलोमेटर की है आवादी की बात करें तो कैलासा की बैट साइड पर जन संख्या को लेकर एक अजीब सा दावा किया गया है उनका दावा है कि हिंदूराष्ट को मानने वाले 200 करोड लोग उनके देश के नागरिक हैं और इसमें एक करोड लोग आदी शिव को मानते हैं हाला कि संयुक्त राष्ट में विजप्रिया ने दावा किया है कि कैलासा में 20 लाख अप्रियवासी हिंदू रहते हैं 1500 देशों में कैलासा ने एंबेसी और एंजियो भी खोले हुए है इस देश का एक मात्र हिंदू राष्ट है और यहां संस्क्रित तमिल और अंग्रेजी भाषाएं भी बोली जाती है कैलासा में चलने वाले कानून की बात करें तो यहां दावा किया गया है कि शास्त्रों और मनु इसमिती पर आधारित कानून यहां चलता है यहां रहने वाले लोग मनू के नियमों को मानते हैं कैलासा की सरकार इसे ही सबसे जरूरी और आधिकारिक धर्मशास्त्र मानती है बैसाइट के मताबिक इस किताब के जरिये डेड़ हजार साल पहले प्राचीन भारत में नियम और कानून जो चलते थी उनका पालन आज के कैलाशा में किया जाता है